Hello students, I am Mithilesh and welcome to the class of Ingenious Physics. Today we are going to discuss in brief about acceleration and retardation. तो बच्चों आज हम लोग बेसिकली बात करने वाले हैं acceleration और retardation के बारे में। आज की जो ये वीडियो है ये आपको पूरी तरह से ये क्लैरिटी प्रोवाइड करेंगे कि acceleration और retardation में क्या डिफरेंस है। और ये acceleration and retardation ये मोशन इन वन डायमेंशन जो चैप्टर है उसमें आपको ये टॉपिक्स अवेलेबल हो जाएंगे, मिल जाएंगे। तो चलिए बच्चों हम लोग यहाँ पे देखते हैं acceleration और retardation के बेसिक जो डिफरेंसेस है उसके बारे में, और हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली acceleration का डेफिनेशन क्या है, कौन से कंडीशन पे हम लोग acceleration फाइंड करते हैं और कौन से कंडीशन पे हम लोग retardation फाइंड आउट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे देखते हैं acceleration पे हमारे पास देखिए एक फाइनल velocity और एक इनिशियल velocity है, ठीक है। तो फाइनल velocity हमेशा ग्रेटर हो गया, ये आप देखिए यहाँ पे ये नोटेशन आपको ज़्यादा ईजीली समझ में आ जाएगा। देखिए v is greater than u, v क्या रिप्रेजेंट करता है बच्चों, v रिप्रेजेंट करता है फाइनल velocity, ठीक है, और u क्या रिप्रेजेंट करती है, initial velocity. So final velocity हमेशा अगर ग्रेटर है इनिशियल velocity से, इसका मतलब acceleration है उस मोशन में, मतलब accelerated motion है। और अगर फाइनल velocity अगर कम है इनिशियल velocity से, तो इसका मतलब क्या होता है, retardation होता है। तो आइए मैं आपको कुछ एग्जांपल देके समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि अगर मान लीजिए कि कोई एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, अगर इनिशियली वो रेस्ट पे है, किस पे है, रेस्ट पे है, तो उसकी स्पीड क्या होगी, जीरो मीटर पर सेकेंड, या velocity क्या होगी, जीरो मीटर पर सेकेंड। और थोड़ी देर बाद अगर उसकी velocity कैलकुलेट की गई है और अगर वो टेन मीटर पर सेकेंड अगर हमें मिला है, तो इसका मतलब क्या है, देखिए velocity में इंक्रीमेंट आया कि नहीं आया, बिल्कुल आया। तो हमारा ये मोशन कैसा होगा, accelerated motion होगा और साथ में ये पॉजिटिव होगा, मतलब acceleration हमेशा पॉजिटिव में ही आएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अगर मान लीजिए कि ऑब्जेक्ट जो है इनिशियली 10 मीटर पर सेकंड के velocity से चल रही थी और हमने ब्रेक अप्लाई किया, ब्रेक अप्लाई करने के बाद ये रुक जाती है, या फिर मान लीजिए इसका इस, जो velocity है वो कम हो जाता है, टू मीटर पर सेकेंड हो गया, तो इस कंडीशन में क्या होता है बच्चों, देखिए u जो है बड़ा है और v जो है यहाँ पर ये छोटा है, ठीक है। तो ये फर्स्ट केस में क्या था कि v is greater than u, तो acceleration है। यहाँ पर देखिए v is less than u, तो ये क्या होगा, ये retardation होगा। Retardation मतलब नेगेटिव ऑफ acceleration, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल से आपको समझ में आ गया होगा। तो एक चीज़ मैं और बता दूं आपको, आप अगर बाइक ड्राइव करते हैं तो जब आप एक्सेलरेटर को अगर घुमाते हैं तो आपकी बाइक की रफ्तार बढ़ती है, मतलब रफ्तार बढ़ रही है, that means acceleration है। और जब आप ब्रेक लगाते हैं that means वहाँ पे रफ्तार आपकी घटती है, that means retardation है। तो ये बेसिक सा एग्जाम्पल आपको पूरी तरह से क्लियर कर दिया होगा कि एग्जैक्टली जो acceleration है और retardation है उसमें बेसिक डिफरेंस क्या है।
सो, अब हम बात करते हैं फार्मूला बेसिस पे। देखिए acceleration के लिए फार्मूला क्या लगेगा, v minus U by T, और retardation जब कैलकुलेट करेंगे तब भी हम formula again a is equals v minus U by T ही हम लोग लगाएंगे। अब बच्चों आपको याद रखना है, देखिए ये v माइनस यू, इसका मतलब अगर v माइनस यू अगर ये ग्रेटर देन जीरो होगा तभी जा कर के ये acceleration क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्या होगा बच्चों, पॉजिटिव होगा, ठीक है। एक एग्जांपल यहाँ पर सेट कर लेते हैं, मान लेते हैं कि जो हम लोगों ने लिया था उसी को फिल करते हैं। देखिए फर्स्ट केस में क्या लिया हमने, फाइनल velocity 10 मीटर पर सेकेंड है और इनिशियल क्या है, रेस्ट था। अब टाइम कुछ भी हो, ये सॉल्व करके क्या प्रोवाइड करेगा हमें, ये एक्चुअली 10 बाई टी आ जाएगा, जो एक पॉजिटिव नंबर हमें प्रोवाइड करेगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे acceleration पॉजिटिव आया कब, जब v is greater than u, और जस्ट इसका reverse when v is less than u, उस कंडीशन में ये v माइनस यू है, ये क्या आएगा, ये लेस देन जीरो बनेगा। लेस देन जीरो मतलब नेगेटिव। तो हम लोगों ने वहाँ पे जो आपका डेटा लिया था उसको हम लोग फीड करते हैं यहाँ पे। तो हमारे पास फाइनल वेलोसिटी 2 थी वहाँ पर, और ये 10 और ये टोटल टाइम, टाइम हमने लिया नहीं है, कुछ भी ले सकते हैं। तो अल्टीमेट देखिए माइनस एट बाई टी, तो ये माइनस इसे क्या बना देगी, नेगेटिव बना देगी। तो इसीलिए retardation हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है। हम उसे ए से ही डिनोट करते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और आप हायर क्लास में जाएंगे तो इसे माइनस ए से भी डिनोट कर सकते हैं, या एक्चुअली डिनोट करने का तरीका है, ठीक है। ये आपको हायर क्लास में समझ में आएगा, 11 में पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आपको बस अभी याद रखना है कि जब acceleration होता है मतलब तो पॉजिटिव आएगा, और retardation के केस में ए का वैल्यू क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। सो इन दिस वे आपको इतना समझ में आ चुका है। अब बात आती है कि भाई हम ग्राफ देख के क्या पहचान सकते हैं कि जो बॉडी में मूवमेंट है दैट मीन्स बॉडी एक्सेलरेटेड है या फिर रिटार्डेड है, मतलब बॉडी की वेलोसिटी बढ़ रही है या बॉडी की वेलोसिटी घट रही है। तो चलिए अब हम लोग एक velocity time graph को कंसिडर करते हैं। You can see the velocity time graph here. तो आप देखते हैं ये पहला केस में velocity time graph है, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सा सोचिए, मैं ज़रा इसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे धीरे धीरे टाइम जो इस डायरेक्शन में क्या बढ़ते चले जाएगी। ये 1 सेकेंड है, ये 2 सेकेंड, 3 सेकेंड, 4 सेकेंड एंड 5 सेकेंड। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे ले लूँ और ये 10, 20, 30, 40 और ये velocity मीटर पर सेकेंड में है और टाइम सेकेंड में है, ठीक है। तो आप खुद सोचिए जैसे जैसे हम लोग इधर राइट साइड शिफ्ट कर रहे हैं वैसे वैसे ये ग्राफ ऊपर जा रहा है। इसका मतलब टाइम आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे इसकी वेलोसिटी भी बढ़ रही है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से कि देखिए 1 सेकेंड में इसकी वेलोसिटी कितनी थी, 10। अच्छा चलिए 4 सेकेंड में इसकी कितनी थी, चलिए ये हो गया 40। तो इसका मतलब जैसे जैसे टाइम पार हो रहा है वैसे वैसे इसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है। तो अगर हम इसे उस फार्मूला में सेट करेंगे तो हमें पहले टाइम सेट करना होगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक का टाइम गैप कितना हो गया, वन टू थ्री, थ्री सेकेंड। तो हमारे पास टाइम इज इक्वल्स कितना आ गया, थ्री सेकेंड आ गया। ओके, वेलोसिटी में चेंज देखिए कितना आया, फोर्टी माइनस टेन, ऐसे कर सकते हैं, या गैप काउंट कीजिए ten ten and ten, total thirty, ठीक है। तो इसे आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि फाइनल वेलोसिटी तो इसकी फोर्टी थी, ठीक है, फोर्टी मीटर पर सेकेंड, और इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी भाई, टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो टेन मीटर पर सेकेंड हमें दिख रहा है, तो acceleration क्या आ जाएगा, तो ये acceleration देखिए forty minus ten by three, तो सॉल्व करके ये हमारा आ गया देखिए थर्टी बाई थ्री, तो सॉल्व करके ये ten metre per second square, ठीक है। तो ये हमारा आ गया देखिए acceleration. अगर यही retardation हम कैलकुलेट करेंगे तो आइए चलिए हम लोग दूसरा ग्राफ में देखते हैं retardation. तो अब मान लीजिए यहाँ पर ये एक सेकेंड है और ये चार सेकेंड है, ठीक है। हम लोग रैंडम एक डेटा ले लेते हैं यहाँ पे। सपोज that एक सेकेंड में इसकी जो इस वेलोसिटी थी यहाँ पे ये फोर्टी मीटर पर सेकेंड थी और ये हमारा चार सेकेंड वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई है, मान लेते हैं टेन मीटर पर सेकेंड है। तो इस कंडीशन पे देखिए बॉडी पहले फोर्टी पे थी, बाद पे टेन पे आई है, इस साइड आप देखते चले जाइए। तो ये इनिशियल वेलोसिटी, ये फाइनल वेलोसिटी। सो यहाँ पे u का वैल्यू कितना लेंगे, फोर्टी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और आपका v फाइनल कितना है भाई, ten metre per second. And what what about time, देखिए भाई ये फोर माइनस वन करेंगे तो एक्चुअली गैपिंग कितना है, थ्री सेकेंड का गैपिंग है, तो ये हो गया थ्री सेकेंड हो गया। तो acceleration इज इक्वल्स क्या होता है, v minus u by t. तो v कितना है भाई, देखिए ten minus forty divided by time, तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये minus thirty by three which equals minus of ten metre per second square. तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों कि retardation आया है यहाँ पे, मतलब acceleration जो है नेगेटिव है। acceleration नेगेटिव का मतलब ही होता है कि यहाँ पे retardation हुआ है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे इतना समझ में आ गया होगा। इसके बाद मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ, ठीक है, जो आपको थोड़ा सा इजी कर देगा इसे समझने के लिए। तो फर्स्ट आप देखिए, अगर आप लोगों ने slope पढ़ा होगा तो slope इज इक्वल्स क्या होता है, m, और ये slope क्या होगी, पॉजिटिव होगी, ठीक है, इस कंडीशन पे। और इस कंडीशन पे slope जो कि m, ये क्या होती है, नेगेटिव होती है। अगर ये आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आप इस पे एकदम चिंता ना करें, ये आने वाले क्लासेस में आपको पढ़ना ही है, पढ़ाया ही जाएगा। लेकिन आप यहाँ पे inclination से आप समझ सकते हैं, देखिए यहाँ पे inclination थीटा से कम, inclination थीटा से ज़्यादा। देखिए एक्स एक्सिस से क्या एंगल बना रहा है, ये डेफिनेटली 90 से तो कम है ना, ये एंगल है inclination, ठीक है। और अगर इस ग्राफ की बात करें तो इसमें क्या करना है हमें, इसे हमें ऐसे आगे प्रोसीड करना है, ठीक है। और ये ग्राफ को भी हमने बढ़ा दिया। अभी देखिए आप बताइए ये एंगल 90 से ज़्यादा है कि नहीं है, हाँ भाई। तो ये भी एक तरीका है ग्राफ देख के पहचानने का कि भाई ये accelerated motion है या retarded motion है। तो इस तरह से हमारा ये acceleration वाला जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे क्लियर हो गया। नेक्स्ट बच्चों अभी हम लोग बात करते हैं ग्राफ से रिलेटेड, और ये आपको और क्लियर कर देगा। सपोज that देखिए ये ग्राफ आपको बुक पर डेफिनेटली मिलेगा, एग्जैक्टली डेटा तो ये नहीं रहेगी बट फॉर्मेट सेम रहेगा।
ठीक है, क्योंकि न्यूमेरिकल में मैंने सेम टाइप का क्वेश्चन कराया है। अगर एक लाइन मतलब इस तरह से है, फिर इधर ऐसे गई है और फिर ये ऐसे गई है, ठीक है। तो अब देखिए ये velocity time graph है। क्या ग्राफ है बच्चों? velocity time graph है, ठीक है। तो ये हमारा मीटर पर सेकंड पे है और ये सेकंड पे मेज़र किया जा रहा है। राइट नाउ हमारे पास देखिए ये एक पॉइंट है, तो हम लोग नाम देते हैं O A B and C, and हम लोग यहाँ पे ये डॉटेड बना देते हैं, ठीक है। अब हम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सिंस ये ग्राफ ऊपर की ओर बढ़ रही है, जैसे जैसे राइट साइड जा रहे हैं, मतलब यहाँ पर ये, ये कैसा मोशन होगा बाबू, ये एक्सेलरेटेड होगा, मतलब यहाँ पे acceleration इज इक्वल्स क्या होगा बच्चों, पॉजिटिव होगा। दूसरा तरीका फाइंड आउट करने का, देखिए यहाँ पे थीटा क्या है, 90 से कम है कि नहीं, yes, in this section theta is less than 90, तो ये क्या acceleration यहाँ पर पॉजिटिव हो गया। तो इस कंडीशन पे acceleration हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है। आइए अब देखिए इस केस के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे देखिए डाउनवर्ड जा रही है, डाउनवर्ड मतलब acceleration हम लोगों ने पढ़ा क्या होता है, नेगेटिव होती है। दूसरा तरीका क्या है, inclination देखिए, ये inclination मतलब थीटा, ये 90 से ज़्यादा है, तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि theta is greater than 90, so in this condition हमारे पास acceleration क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अब बात आता है अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन है तब हम क्या करेंगे, तो आइए देखते हैं। यहाँ पे जब ये हॉरिजॉन्टल लाइन है इसका मतलब क्या है, ये थीटा के साथ एक्चुअली ये, ये जो लाइन है ये एक्स एक्सिस के साथ 0 डिग्री बनाएगी, ठीक है, थीटा इज इक्वल्स 0 डिग्री, क्योंकि ये लाइन इस एक्स एक्सिस को कभी कट नहीं करेगा, मतलब टाइम एक्सिस को कट नहीं करने वाला है। So theta will be always equal to 0। So in this condition acceleration क्या होती है बच्चों, 0 होती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे acceleration जब 0, इसका मतलब final velocity initial velocity same रहेगी, ठीक है। acceleration positive, इसका मतलब final velocity will be greater than initial velocity, and यहाँ पे क्या होगा, final velocity is less than initial velocity. तो देखिए बच्चों आज इस वीडियो में आप लोगों को ये पूरा डिटेल दे दिया गया है कि acceleration retardation क्या है, ग्राफ को देख के कैसे पहचानेंगे कि भाई acceleration कब हो रही है, retardation कब हो रही है, एंड acceleration 0 कब है, ठीक है। तो आई होप आपको आज की पूरी वीडियो में जो भी मैं कॉन्सेप्ट बताया हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। और अगर कुछ डाउट रहता है तो आप पहले बुक को भी एक बार रीड आउट करें, बुक से आप पढ़ोगे तो आपको और अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। सेल्फ स्टडी आपको करना ही पड़ेगा मेरे प्यारे बच्चों। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। और अगर कोई, अ, डाउट रहता है तो आप कमेंट कीजिए और मैं ट्राई करूँगा उस पर वीडियोस वगैरह बना के अपलोड करने की। So my dear students, for more interesting videos, uh, just, uh, stay tuned with the channel Ingenious Physics and, uh, and nothing else guys, just keep on study.